Hey learners, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम Paradise Lost book eleventh को कवर करेंगे। इससे पहले कि टेन बुक्स की वीडियोस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, आप लोग वहां से चेक कर लेना। तो आइए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। adam and eve ने फ्रूट ऑफ नॉलेज खाकर गॉड के ऑर्डर्स को वायलेट किया, तो अब उन्हें पनिशमेंट दी जानी थी। ऑल्दो उन्हें अपने किए पे पछतावा था, वो रिमोर्सफुल थे, बट स्टिल सज़ा तो उन्हें मिलनी थी। तो अब वो दोनों गॉड से माफ़ी मांग रहे थे एंड प्रेयर्स कर रहे थे। ऊपर गॉड उनकी प्रेयर्स को सुन रहे थे। तो सन ऑफ गॉड उनसे कहते हैं कि इनकी प्रेयर्स एड्रेस की जाएं, इन पे दया की जाए। एंड इसके साथ ही फिर से वो ह्यूमन काइंड के लिए सेक्रीफाइस होने की बात करते हैं। तो गॉड उन्हें रिस्पॉन्ड करते हुए कहते हैं कि चलो ठीक है, इन पे रहम किया जाएगा, लेकिन ये अब पैराडाइज में नहीं रह सकते क्योंकि ये अब इम्प्योर हो चुके हैं एंड पैराडाइज अभी भी प्योर है। तो अब गॉड अपने सभी एंजल्स को अपने पास बुलाते हैं एंड adam एंड eve ने जो किया है उन्हें सब बताते हैं। एंड वो एक एंजल michael को कहते हैं कि वो adam एंड eve को पैराडाइज से बाहर लेकर आए। आगे वो उसे कहते हैं कि तुम्हें उनके साथ ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं होना है, थोड़ा काइंड रहना है एंड adam को फ्यूचर की विज़न दिखानी है कि आने वाले समय में ये सब कुछ होने वाला है। एंड फिर गॉड चेरब एंजल्स को the garden of Eden के गेट्स पे डिप्लॉय कर देते हैं ताकि उसमें कोई और ना एंटर कर सके। एंड चेरब्स छोटे छोटे एंजल्स होते हैं। अब सीन शिफ्ट होता है adam एंड eve पे, जो कि प्रेयर्स कर रहे हैं एंड adam को यकीन है कि गॉड उन्हें ज़रूर सुनेंगे। एंड वो eve को ये भी कहता है कि तुम्हें सैटन से रिवेंज लेने का मौका ज़रूर मिलेगा क्योंकि तुम ह्यूमन काइंड की मदर कहलाओगी। It means वो उनका ही कोई डिसेंडेंट होगा जो कि सैटन को डिफीट करेगा। बट eve ये सुनकर अशेम्ड फील करती है क्योंकि उसके वजह से ही डेथ एंड सिन इस दुनिया में आए। बट इसके साथ ही वो ये एश्योर करती है कि वो adam एंड गॉड को हमेशा अबे करेगी एंड adam का साथ कभी नहीं छोड़ेगी एंड ऐसे वो इस पैराडाइज में खुशी से रह पाएंगे। तो अब adam को michael आते हुए दिखता है एंड वो eve से कहता है कि न्यू ऑर्डर्स के लिए वो प्रिपेयर हो जाए। तो michael उन्हें कहता है कि जब तक डेथ तुम्हारे पास नहीं आती तुम लोग जी सकते हो, बट फ़िलहाल के लिए तुम्हें पैराडाइज छोड़ना पड़ेगा क्योंकि यही गॉड का ऑर्डर है। वो दोनों ये सुनकर बहुत ही ज़्यादा दुखी होते हैं एंड adam तो ये कहता है कि मैं अब गॉड से कभी भी बात नहीं कर पाऊँगा क्योंकि मैं तो इस जगह को छोड़कर जा रहा हूँ। तो michael उन्हें कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, गॉड तो हर जगह है, तुम बस वर्चुअस रहो, गॉड हमेशा तुम्हारे पास रहेंगे। तो अब michael eve को तो एक गहरी नींद में डाल देता है एंड खुद adam को लेकर एक बहुत ऊंची पहाड़ी पर चला जाता है। ये पैराडाइज की हाईएस्ट हिल है जहाँ से adam को सारी अर्थ दिख रही है।
अब michael कुछ वाटर adam की आईज पे स्प्रिंकल करता है एंड उसे फ्यूचर की विज़न दिखाता है। तो पहले adam क्या देखता है कि दो आदमी हैं जो कि गॉड के लिए सेक्रीफाइस कर रहे हैं। गॉड पहले आदमी के सेक्रीफाइस को तो एक्सेप्ट करते हैं बट दूसरे को नहीं। तो इससे जेलस होकर दूसरा आदमी पहले वाले को मार डालता है। वो ये सब देखकर डर जाता है कि ये सब हो क्या रहा है, क्योंकि उसने ये चीज़ें कभी भी सोची नहीं। अब michael उसे एक बात और बताता है जिसे सुनकर तो adam पूरी तरह से टूट जाता है कि ये दोनों cain एंड abel हैं। ये दोनों eve एंड adam के पहले दो बच्चे होते हैं एंड उन्हें यूं लड़ते हुए और मरते हुए देखकर तो वो पूरी तरह से शॉक्ड रह जाता है। आगे michael उसे बताता है कि ये तो एक तरीका है जिससे कि ह्यूमन बीइंग्स के पास डेथ आएगी, इसके अलावा और बहुत सारे वेज हैं जैसे कि war, old age, natural disasters and diseases. इसके बाद वो उसे एक हॉस्पिटल का भी सीन दिखाता है जिसमें वो देखता है कि लोग बीमारियों से भी मर रहे हैं। ये सब देखकर adam रोता भी है एंड वो michael से पूछता है कि लोगों को इतना सफ़र क्यों करना पड़ेगा, वो अपने आप को इमीडिएटली क्यों नहीं ख़त्म कर पाएंगे। तो इसके जवाब में michael कहता है कि यही तो तुम्हारे सिन की पनिशमेंट है जो इन लोगों को सहनी पड़ेगी। तो फिर adam उससे पूछता है कि इस डेथ का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है क्या? तो फिर वो उसे आंसर करता है कि नहीं, बट तुम एक चीज़ कर सकते हो, अपनी लाइफ वर्चुअसली जी सकते हो। अगर अपनी लाइफ में तुम इंटेंशनली किसी को दुख नहीं पहुंचाओगे या फिर सबकी हेल्प करोगे तो तुम इन सब सफरिंग से बच सकते हो एंड तब तक पीसफुली जी सकते हो जब तक गॉड ने तुम्हें ज़िंदगी दी है, एंड ऐसे तुम ओल्ड एज से ही मरोगे। फिर adam को अगले सीन में कुछ लोग दिखते हैं जो कि ड्रिंक एंड डांस कर रहे हैं एंड फिर उसे कुछ विमेन दिखती हैं जो कि रिवीलिंग क्लोथ्स पहनकर मैन को टेम्प्ट कर रही हैं। फिर उसे लगता है कि शायद ये सब मैरीमेंट्स हैप्पीनेस की निशानी है। फिर michael उसे बताता है कि ये लोग गॉड को भूल गए हैं एंड सिर्फ इन्हीं चीज़ों के लिए जी रहे हैं। ये लोग लस्टी, इमोरल एंड करप्ट हो गए हैं, सिर्फ प्लेजर सीकिंग में इनका ध्यान है, गॉड को ये बिल्कुल भी याद नहीं करते एंड एक दिन ये भी मर जाएंगे। एंड इसे सुनकर adam फिर से निराश हो जाता है। अब नेक्स्ट सीन में michael उसे बड़े बड़े शहर दिखाता है, टाउन्स दिखाता है जो कि वॉर की वजह से डिस्ट्रॉय हो रहे हैं और साथ ही इनमें रहने वाले लोग भी मर रहे हैं क्योंकि एक कंट्री की आर्मी दूसरी कंट्री के लोगों को मार रही है। तो वहाँ पे एक पर्सन होता है जो इन सब चीज़ों के खिलाफ बोलता है कि हमें वायलेंस नहीं करनी चाहिए। वो होता है enoch. वो cain का सन है एंड वो लोगों में लव, कंपैशन एंड फ्रेटर्निटी की वैल्यूज़ को प्रीच करता है, लेकिन लोग उसकी बात बिल्कुल नहीं सुनते और तो और उसे मारने के लिए आते हैं। लोग उसे ज़रा सा भी नुकसान पहुंचाएं इससे पहले ही गॉड उसे लिफ्ट कर लेते हैं एंड उसे सेफली हेवन में पहुंचा देते हैं। enoch के एग्जाम्पल से John Milton हमें ये समझाना चाहते हैं कि अगर हम सच्चाई का साथ देते हैं तो गॉड हमें किसी भी रूप में या फिर किसी भी तरह रिवॉर्ड ज़रूर देते हैं।
तो अब adam नेक्स्ट विजन में फिर से कुछ इमोरल एक्ट्स को देखता है, फिर से वो दुखी होता है एंड रोता है कि दुनिया में ये सब चीज़ें होने वाली हैं। तो अब उन्हें एक और पर्सन दिखता है जो कि लोगों को इन इमोरल एक्ट्स के अगेंस्ट प्रीच करता है एंड उन्हें रिपेंट करने के लिए एनकरेज करता है, बट लोग उसे इग्नोर करते हैं। तो वो माउंटेन्स पे जाता है एंड एक बड़ी सी बोट बिल्डअप करता है। उस बोट में सभी एनिमल्स के एक एक पेयर रखे जाते हैं एंड वो अपनी फैमिली मेम्बर्स को भी उसमें रखता है। एंड जब दूसरे लोग उसकी बोट में नहीं आते तो वो अपनी बोट को लॉक कर लेता है। उसके बाद वहाँ पे तेज़ तूफान आते हैं एंड फ्लड्स आते हैं, जिससे कि बचे हुए animals and immoral human beings डूब जाते हैं, मर जाते हैं एंड उस बोट में जो लिविंग बीइंग्स होते हैं सिर्फ वही बचते हैं। तो ये बोट नोआ की होती है। नोआ बहुत फेमस बिब्लिकल कैरेक्टर है, आपने उसके बारे में कहीं ना कहीं पढ़ा या सुना ज़रूर होगा। आगे michael adam को बताता है कि गॉड ह्यूमन बीइंग्स के इमोरल डीड से नाराज़ हो चुके थे, इसीलिए उन्होंने नोआ को इंस्ट्रक्ट किया था कि वो एक जायंट बोट बनाए और फिर गॉड सिंफुल ह्यूमन बीइंग्स को वाइप आउट कर दें, मीन्स ख़त्म कर दें। एंड अब अर्थ फिर से प्योर एंड क्लीन हो गई एंड ऐसे गॉड ने नोआ के थ्रू ह्यूमन काइंड को बचाया है। तो अब adam इस बात से खुश हो जाता है कि चलो अब ह्यूमन बीइंग्स वर्चुअस नोआ की फैमिली से होंगे। तो अब उसे आसमान में एक रेनबो भी दिखाई देता है एंड michael कहता है कि ये एक साइन है कि गॉड ने तुमसे प्रॉमिस किया है कि अब वो फिर कभी भी अर्थ को फ्लड से डिस्ट्रॉय नहीं करेंगे। और मैं लास्ट में आपको ये भी बता दूं कि नोआ cain की फैमिली से ही बिलोंग करता है एंड cain हमें पता है कि adam एंड eve का सन था, तो ये सभी adam एंड eve के ही डिसेंडेंट्स हैं। So that's it for today and kindly like my video and subscribe to my channel and share it as much as you can. Bye bye.